अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैयद फ़हद Hashmi Photos से, और आज हम बात करने लगे हैं ring light के बारे में। आपको जो इस वीडियो में ring light नज़र आ रही है, ये एक 18 इंच के ring light है जिसमें वार्म एंड कूल दोनों टेम्परेचर्स हैं। इस वीडियो के अंदर हम इसे अनबॉक्स करेंगे, इसमें कंपनी ने हमें क्या क्या चीज़ें साथ में दी हैं वो दिखाएंगे, ये किस तरह से अटैच की जाती है वो भी हम आपको दिखाने लगे हैं। और ये वीडियो एंड तक आपने देखनी है, और अगर हमारे चैनल को आपने SCRIBE नहीं किया है तो आपका नुकसान है, मेरा कुछ नहीं है। मैं तो लोगों को फ्री में इल्म बांट रहा हूँ। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में हम आपको बहुत कुछ दिखाने लगे हैं इसका रिजल्ट। और अभी भी ये मेरी वीडियो सिर्फ जस्ट वन लाइट है, डे लाइट है, यहाँ पर ये खुला हुआ कमरा है और इसके अंदर मैं आपको दिखाने लगा हूँ कि किस तरह से इसको अटैच करेंगे और इसके क्या रिजल्ट है। तो चलते हैं सबसे पहले इसकी unboxing की तरफ। तो चलते हैं जी, सबसे पहले हम इसकी करते हैं unboxing. तो ये है ring light, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जब भी आप ring light ख़रीदेंगे आपको ये पता होना चाहिए कि ring lights कितने वाट्स की है, क्योंकि इसके वाट्स से ही आपके रिजल्ट्स में फ़र्क पड़ेगा, इसकी इंटेंसिटी कम या ज़्यादा होगी, इसके प्राइस अप एंड डाउन हो सकते हैं, ठीक है, सारी चीज़ें इसके वाट्स पे डिसाइड करती है। तो ये जो ring light है ये 96 वाट्स की है। इसमें एक और मॉडल आता है जो 48 वाट्स का होता है, तो वो ज़रा कम टेम्परेचर है उसका, इसलिए हमने उसके ऊपर कंसीडर नहीं किया। 96 वाट की ये ring light है, वार्म एंड कूल दोनों इसके अंदर टेम्परेचर्स हैं, वाइट और येलो जिसको हम कहते हैं। तो सबसे पहले हम अनबॉक्स करते हैं इसको। इसको हम डब्बे को एक तरफ कर देते हैं और इसको हम अनबॉक्स करने चलते हैं जी। अभी हम ये इसका तो दोस्तों इसके अंदर सबसे पहले इसका ये पावर कॉर्ड है, ठीक है, ये पावर कॉर्ड आपको नज़र आ रही होगी। दूसरी चीज़ ये इसकी बैक की जो बेल्ट है वो बेल्ट इसके साथ में है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये इसका सेलफोन होल्डर है, ठीक है, सेलफोन होल्डर मैं आपको बाद में दिखाता हूँ किस तरह से कनेक्ट होता है। ये इसका एडॉप्टर है, ये इसका बैटरी अडॉप्टर, उसका चार्जर अडॉप्टर है। ये इसका जी रिमोट कंट्रोल है, रिमोट कंट्रोल ऑपरेटेड है लाइट, आप दूर बैठे हुए अपने इसको सारा जो है ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, ये आ गया। उसके बाद क्या चीज़ है, ये जो मेकअप वगैरह के लिए यूज़ होती है, ये इसका इसका मिरर साथ में आ गया। ओके, ये इसका डुअल साइडेड मिरर होता है। थर्ड नंबर पे और क्या चीज़ है जी इसके अंदर, और ये है आपकी ring light. ओके, इसको अभी हम डी अटैच करके इसको अटैच करके सब तरह से आपको दिखाने लगे। ओके, ये आप लोगों के लिए जी मैंने ये ओपन कर दी है ताकि आप लोग इसको तसल्ली से देख सकें। तो बाद में मैं इसको अभी पूरा दिखाता हूँ आपको फुल फीचर करके कि ये किस तरह से जो है वो कनेक्ट होगी और इसका पूरा ओवरव्यू भी दिखाता हूँ। ओके, ये फिलहाल अभी हमारी कंप्लीट हो गई unboxing. आ, तो दोस्तों अभी हम इसको देखने लगे कि ये ring light कैसे अटैच की जाती है। उसके लिए सबसे पहले हमें इस स्टैंड की ज़रूरत पड़ती है। ये स्टैंड बहुत सारी क्वालिटीज़ के अंदर आते हैं, लेकिन ये एक बहुत अच्छी क्वालिटी का स्टैंड है। ढाई से तीन हज़ार रुपये तक का ये अच्छी क्वालिटी का स्प्रिंग स्टैंड मिल जाता है आपको। तो ये इस ring light के साथ मैं समझता हूँ कि रिकमेंडेड है और हम इसके साथ दे भी रहे हैं। अच्छा, इसको किस तरह से कैरी करना है सबसे पहले समझ लीजिए। ये ring light आपने खोलने के लिए इसको आपने ये लूज़ किया यहाँ से, ठीक है, ये लूज़ हो गया यहाँ से, इसको थोड़ा सा आपने ओपन किया और फिर नीचे रखने के बाद इसको आपने टाइट कर लिया। ओके, ये लग गया। अब ये दो स्क्रूज हैं, इसकी हाइट तकरीबन नौ फीट तक जाती है और ये स्प्रिंग स्टैंड है। जो इससे नीचे कैटेगरी के स्टैंड्स आते हैं उसमें स्प्रिंग नहीं होता और उनकी लेग्स जो होती हैं वो पतली होती हैं और वो सस्ते स्टैंड्स होते हैं, तो वो महंगी रिंग लाइट्स के साथ रिकमेंडेड नहीं है। तो इसको आपने अपनी हाइट के मुताबिक यहाँ पे रख लिया और इसको टाइट कर लिया। इसी तरह ये सेकेंडली ऊपर वाला पोर्शन भी है, ये टू स्टेजेस हैं। तो ये स्टैंड सबसे पहले आपने खोल लिया, फिट हो गया। अब हम देखते हैं ring light कैसे लगेगी इस पर। तो जी ring light अब किस तरह अटैच करनी है समझ लें। ये ring light है पूरी, ये इसका साइड में एक लॉक्ड है जिससे ये टिल्ट डाउन होती है। ओके, समझ रहे हैं आप, ये टिल्ट डाउन होती है। और दूसरा इसका ये स्क्रू बना हुआ है, ये नीचे इसके होल है। ओके, ये होल है, ये सिंपल आपने इसको लूज करना है, इसमें फिट करना है और इसको आपने टाइट करना है। तो जब आप इसको टाइट कर लेंगे, और इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ, ओके, और ring light को मैं थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ। तो ये ring light को आपने यहाँ से इस तरह अटैच कर लिया। अब इसको टिल्ट डाउन करने के लिए, वीडियो में पूरी आ रही है, ठीक है, ये टिल्ट डाउन हो गया। जैसे आपने इसको ओवरहेड रखना है तो आपने इसको ओवरहेड बना दिया, ठीक है। अब हम देखते हैं, इसको हम सीधा करते हैं और अब इसको हम पावर सोर्स दे के चेक करते हैं कि इसके क्या रिजल्ट्स आते हैं। तो ये इसका जो एडॉप्टर था ये मैंने निकाल दिया, लगा लिया, सही है। ये इसका थोड़ा जूम करें, ये इसका पावर डीसी पंद्रह वाट का इसके अंदर ये चार्जर लगता है, चार्जर नहीं सॉरी एडॉप्टर लगता है, ये हमने इसमें लगा दिया। अब इसका ज़रा इंटरफेस हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, क्लोजअप कर लेते हैं इसको ताकि समझ में आ जाए। ये इसका पावर ऑन ऑफ बटन है। जैसे आप इसकी पावर ऑन करेंगे ये डिस्प्ले ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपको दो नज़र आ रही है, यहाँ पर थोड़ा सा वाज़ेह करके दिखाएंगे। ये नीचे वाले जो पोर्शन है ये कैल्विन पोर्शन है, कैल्विन कहलाती है येलो और वाइट। टेम्परेचर 3200 कैल्विन से जो शुरू होता है, मैं इसको कर देता हूँ 32 पे, ये 3200 के नज़र आ रहा है आपको, ये 3200 कैल्विन है जो येलो कहलाता है। ये देखें आप मेरे हाथ पे देखेंगे या बल्कि आ, ये देखें, ये Yellow में आ रहा है। अब इसको हम चेंज करते हैं White में किस तरह से चेंज होगा, उसका क्या तरीक़ेकार है, बहुत आसान है। ये आपको ऊपर नोब नज़र आ रही है, ये तकरीबन ये सारा नोब से कंट्रोल होगा। 3200 से हमने इसको शुरू किया और इसको अब हम देखें, अब आप फेस पे टोन देखेंगे, आप चेंज होती हुई नज़र आएगी आपको। अब हम बढ़ रहे हैं 5500 केल्विन की तरफ। जब ये पूरे 55 फाइव हो गए, अब ये White कलर में कन्वर्ट हो गई है, जिसको हम डे लाइट भी कहते हैं। तो ये एक हो गई चीज़ कि हमने केल्विन 32 Yellow से White पे कैसे कन्वर्ट करना है। दूसरी चीज़, Yellow या White जिस टेम्परेचर में भी शूट करना है उसकी इंटेंसिटी, पावर को कैसे बढ़ाना और घटाना है, यानी कि बहुत तेज़ चाहिए या हमें सिर्फ एक ड्रामा ड्रामेटिकली जो है वो कवर करना है, तो उसके लिए कैसे इसकी पावर को हल्का करेंगे। तो जब आप इस बटन को प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये ऊपर वाला पोर्शन जो है ये इसके अंदर ब्लिंक करना शुरू करेगा। ठीक है, अब इसको हम स्लो डाउन या फिर इसको फुल पावर कर सकते हैं। जैसे अभी ये 30 पे है और इसको अभी हम 100 पे ले जाते हैं। ये आपका पूरा कंप्लीट अभी 100 पे आ जाएगा। तो ये इसका 100 टेम्परेचर हो गया है। तो अब आपको बहुत ज़्यादा वाज़ेह नज़र आएगा और ये पूरा 100 White केल्विन टेम्परेचर है। इसी तरह जब इसको हम सेकंड टाइम प्रेस करते हैं और इसको हम बनाते हैं तो इसका टेम्परेचर जो है वो चेंज हो जाता है और ये 3200 केल्विन्स के ऊपर अभी आ जाएगा। ठीक है, ये Yellow हो गया। अच्छा, दूसरी चीज़, अब हमें एक चीज़ और देखनी है इसके अंदर कि हमें इसके अंदर सेलफोन कैसे कनेक्ट करना है। और दूसरी चीज़ क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो खैर हमारी सेलफोन ही है। हाँ, एक और ऑप्शन इस ज़बरदस्त इसके अंदर ये है कि इसके अंदर एक बैटरी यहाँ और एक बैटरी ये, ये दो बैटरीज पे भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी आपके घर में अगर बिजली नहीं है या कहीं आउटडोर जाके शूट करना है तो आपको क्या करना होगा कि दो बैटरीज आप ले लें। सोनी कंपनी की एफ सेवन सेवेंटी या फाइव फिफ्टी मार्केट में अठारह सौ दो हज़ार रुपये की बैटरी मिलती है, तीन चार सौ रुपये का चार्जर। तो दो बैटरीज लगाकर आपके दोनों टेम्परेचर्स काम कर सकते हैं, ये भी इसमें फीचर अवेलेबल है। तीसरी चीज़, रिमोट कंट्रोल पे ये कैसे ऑपरेट होगी उसको भी हम देख लेते हैं, क्योंकि वो मैंने भी अभी तक टेस्ट नहीं किया है। तो जी ये मैंने रिमोट पे दो सेल लगा लिए, ट्रिपल ए के दो सेल्स इसमें लगेंगे और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह ऑपरेट करेगा। आ, ये आपको नज़र आ रहे हैं, इसके ऊपर वही सेम जो वहाँ एलसीडी पे नज़र आ रहा था वो यहाँ पे नज़र आ रहा है, केल्विन्स और इसका इंटेंसिटी। तो अभी इसको हम ऑपरेट करके देखते हैं किस तरह से होगा। आ, ये सेट का बटन है और जब हम सेट का बटन यहाँ पे दबाते हैं तो ये केल्विन्स अब यहाँ से, अच्छा मैं देखता हूँ कि लाइट के पीछे से भी चल रहे हैं केल्विन्स के नहीं। ठीक है, अभी ये मैं रिमोट कंट्रोल इस पर चला रहा हूँ और ये टेम्परेचर आपको चेंज होता हुआ नज़र आ रहा होगा। ठीक है, और ये 3200 केल्विन्स था, अभी इसको हम 55 पे करते हैं बिल्कुल ये चल रहा है इसका मीटर, ठीक है जी। और ये रिमोट कंट्रोल में आराम से लाइट को टच नहीं करना, मैंने सीट पे बैठना है और रिमोट से ऑपरेट करना है। इसी तरह इसकी इंटेंसिटी भी आप कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी इंटेंसिटी भी किस तरह कंट्रोल होगी, ये मैंने इंटेंसिटी के ऊपर लेकर आ गया। अब ये इसकी लाइट आप देखिए बढ़ रही है, ठीक है। और ये 90 और ये 100, ये 100 इंटेंसिटी हो गई है। अब मैं इसको कम भी कर सकता हूँ इससे, और ये मैंने इसको सेट किया। ये वायरलेसली वर्क जब करता है तो उसके ऊपर एक वाईफाई का निशान भी बना हुआ नज़र आना शुरू हो जाता है। ये अब लाइट डिम हो रही है, डिम हो रही है, 30, 20 और 10। ओके, अब इसी वीडियो में मैं दिखाता हूँ कि इस लाइट के बगैर यहाँ इस कमरे का क्या रिजल्ट था, वो देख लें, ठीक है। इसको मैं ऑफ कर देता हूँ। तो ये है हमारा नेचुरल लाइट, जो यहाँ पे नेचुरल लाइट है। कमरे के अंदर एक छोटा सा बल्ब या दो बल्ब लगे हुए हैं। अब मैं इसका रिजल्ट दिखाता हूँ इसके साथ, ring light के साथ, ठीक है जी। और ये ring light के अंदर इसका रिजल्ट अभी दिखाते हैं आपको। ये 50% हो गई, अभी ये 100% पे देखेंगे आपको क्या रिजल्ट मिलता है। 5500 केल्विन्स पे White light है, ये 100% हो गई है और White कंप्लीट लाइट है। तो इसके रिजल्ट्स का आपको अंदाज़ा हो गया होगा। और अगर मैं इसको थोड़ा सा ऐसे रख के बात कर लूँ आपसे तो तब भी आपको आइडिया हो जाएगा कि ये किस तरह से काम कर रही है। और ये इसको 3200 केल्विन्स के ऊपर भी हम टच कर लेते हैं। मेरा असल मकसद ये है कि आपको इस चीज़ के बारे में सही मालूमात मिल जाए, आपको पता चल जाए कि इसकी कैपेबिलिटी कितनी है, ये किस तरह से काम करती है, इसके इसके होने से और ना होने से आपकी वीडियो पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है। तो ये 3200 केल्विन्स हैं और इसको अभी हम 100% पे ले गए हैं और इसके बाद अभी इसको हम 55 पे कन्वर्ट कर रहे हैं। आप टोन चेक करते रहें, ये कंप्लीट 5500 के ऊपर आ गई है। तो मैं समझता हूँ आज की वीडियो काफ़ी हो गई है, सब चीज़ें इसमें हमने बता दी हैं किस तरह से ये कनेक्ट होगी और किस तरह से चलेगी, क्या इसके फीचर्स हैं, क्या इसकी खामियां हैं। खामियां तो इसकी कोई भी नहीं है, सिर्फ इसको गिरने से टूटने से बचाना है, इसके अंदर कोई कंप्लेन वगैरह कुछ नहीं है। और जिस प्राइस में ये मिल रही है बेहतरीन है, बाईस तेईस हज़ार रुपये की आपको ये कंप्लीट पूरा सेटअप मिल जाता है। रिमोट कंट्रोल लाइट है, बैटरीज लग सकती हैं। अगर आपने हमारे चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो इस चैनल को आपने ज़रूर SCRIBE करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, और इस पर कॉमेंट्स करने हैं ताकि ये वीडियो लोगों तक पहुंच सके और लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर आप मुझे बताएं आप किस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं, तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर उस बारे में आपको बताऊंगा। अगली वीडियो के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम।